नमस्कार, मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि क्रोध अगर आता है तो उस पर कैसे काबू पाएँ, क्रोध पर नियंत्रण कैसे करें। मेरे दोस्तों, हम सभी को क्रोध आता है। आप लोग में से बताइए किसे क्रोध नहीं आता है? सबको क्रोध आता है, किसी न किसी बात पर क्रोध आता है। तो पहले हम जानें कि क्रोध क्यों आता है। क्रोध हमें तब आता है जब हमें मनपसंद चीज़ें नहीं मिलती हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण आप देखिए, छोटा बालक है। छोटे बालक की गोदी में, छोटे बालक अपनी माता की गोदी में बैठता है और अगर उसके माता की गोदी में कोई दूसरा शिशु बैठ जाता आकर के, कोई दूसरा बालक बैठ जाता आकर के, तो देखते हैं बालक रोने लगता है, चिल्लाने लगता है, दूसरे बालक का बाल पकड़ के खींचता है, अपने माता का आंचल पकड़ के खींचता है। वो चाहता है कि मेरी माँ केवल मेरी है और मैं अपनी माँ को पसंद करता हूँ या करती हूँ, इसलिए इस गोदी पर मेरा अधिकार है और इस पर केवल मैं ही बैठूंगा। इस कारण वह क्रोध प्रदर्शित करता है, हाथ पैर पटकने लगता है, बाल खींचने लगता है, ज़मीन पर लोटने पोटने लगता है। तो आप जान गए कि जब हमें मनपसंद चीज़ें नहीं मिलती है, मनवांछित चीज़ें नहीं मिलती है, तो हम क्रोध करते हैं। और कई लोग कहते हैं हमें क्रोध आता है, बहुत तेज गुस्सा आता है। मेरे दोस्तों, गुस्सा आता नहीं है, बल्कि गुस्सा हमारी चॉइस है। हम सोच समझकर गुस्सा करते हैं। क्या आप अपने से अधिक शक्तिशाली के साथ गुस्सा करेंगे? आप अपने ऑफिसर के से गुस्सा करेंगे? नहीं ना। वहां आपको डर है कि अगर मैंने अपने ऐसे उच्च अधिकारी के साथ गुस्सा किया तो मेरा नुकसान हो सकता है, मुझे सत्रह सीसी की नोटिस मिल सकती है, हमारा इंक्रीमेंट रुक सकता है, हमें नौकरी से निकाल दिया जा सकता है। इस कारण आप वहां गुस्सा नहीं करते हैं। इसी तरह से जो आपसे ताकत में अधिक बलिष्ठ है उससे आप गुस्सा नहीं करेंगे। आपको मालूम है अगर इसके साथ हमने गुस्सा किया तो ये हमें पीट पीट करके हमारा कचूमर निकाल देगा, वहां भी आप गुस्सा नहीं करते हैं। तो गुस्सा क्या है? गुस्सा हमारी चॉइस है। हम देखते हैं कि गुस्सा हमको किस पर किया जाना चाहिए और आप अपने से कमजोर पर गुस्सा करते हैं। अक्सर आप देखते हैं ऑफिस में अगर कोई व्यक्ति अपने बॉस से झगड़ा कर लेता है, झगड़ा नहीं करता है, वहां से अगर उसको डांट पड़ती है तो उसका गुस्सा किस पर निकालता है? घर आकर के अपनी पत्नी पर निकालेगा अथवा अपने बालकों पर निकालेगा, क्योंकि जानता है कि यहाँ मेरा नुकसान नहीं होगा, यहाँ मेरा कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है। इसका मतलब क्या हुआ? गुस्सा हमारा चॉइस है। हम सोच समझकर गुस्सा करते हैं किस पर हमें गुस्सा करना है और किस पर हमें गुस्सा नहीं करना है। दूसरी बात, कई लोग गुस्से को, क्रोध को एक हथियार के रूप में उपयोग करते हैं। एक्ट एज ए विपन्स एक शस्त्र के रूप में उपयोग में लेते हैं। अगर उनका गुस्सा एक या दो बार सफल हो जाता है अपने काम को करवाने के लिए तो बार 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 अपने गुस्से को प्रदर्शित करके अपना काम करवाते हैं। तो गुस्सा क्या है? एक हथियार एक हथियार की तरह गुस्से का आप उपयोग करते हैं, जो कि ये सही नहीं है। क्या आप चाहेंगे कि आप पर कोई गुस्सा करे? नहीं ना। तो आप अगर किसी पर गुस्सा करते हैं, आप किसी पर क्रोध करते हैं तो क्यों दूसरा आदमी आपके गुस्से को बर्दाश्त करेगा, आपके क्रोध को बर्दाश्त करेगा? क्रोधी व्यक्ति न स्वयं सुखी रहता है, न शांत रहता है और न सुखी में रहता है। वह स्वयं दुखी रहता है और दूसरों को भी दुख पहुंचाता है। कई बार हम गुस्से में ऐसी ऐसी बातें बोल देते हैं, ऐसी हरकतें कर बैठते हैं जो कि वास्तव में अवांछनीय होता है। अगर स्वयं पर आप सोचें कि क्रोध में कई बार हम इस तरह की बातें बोल देते हैं जिसको अगर बाद में आप खुद चिंतन करें तो आप पाएँगे कि हमने यहाँ गलत बोला था, हमें ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या, धनुष से निकला हुआ जैसे तीर और जवान से निकली हुई बोली अगर एक बार निकल जाता है तो वापस नहीं आता है। आपने क्रोध में आकर के किसी व्यक्ति के साथ बदतमीजी कर दी, गाली गलौज कर दिया, अपमानजनक बातें कर दी, क्या वो लौट करके आएगा? नहीं आएगा ना। तो हमें अपने क्रोध पर काबू करना चाहिए। अभी हम ये देखते हैं कि हम अपने गुस्से को कैसे शांत करें। अगला व्यक्ति अगर आप पर गुस्सा हो रहा है तो आपने पहले जान लिया कि हम गुस्सा किस पर करते हैं, अपने से कमजोर पर गुस्सा करते हैं। तो हमें ये नहीं करना है कि हम हमें अपने से कमजोर पर गुस्सा करना है, क्योंकि हम अपने से ताकतवर पर गुस्सा नहीं करते हैं। हमें पता है कि अगर अपने से बलशाली पर हमने शक्तिशाली पर गुस्सा किया तो हमारा नुकसान हो जाएगा, हमारी हड्डी पसली एक हो सकती है। हमने अपने से उच्च अधिकारी से गुस्सा किया तो हमारा नुकसान हो सकता है, हमें नौकरी से निकाला जा सकता है, हमारे इंक्रीमेंट रोका जा सकता है। तीसरी, गुस्सा जब व्यक्ति आता है तो ऐसी हरकतें करता है, उसकी आंखें लाल हो जाती हैं, मुट्ठियां भिच जाती हैं, चेहरा तमतमा उठता है और उसकी जो भाव भंगिमाएं हैं इतनी विकराल रूप धारण कर लेता है कि आप देखोगे तो आप खुद सोचोगे क्या मैं ही था जो क्रोध में हमारी इस तरह की भाव भंगिमा हो गई। तो अब ये प्रश्न उठता है कि गुस्सा आया है, गुस्सा को हमने हथियार के रूप में उपयोग किया। आप कहते हो गुस्सा आता है, अरे भाई गुस्सा क्यों आता है?
गुस्सा आपके भीतर है, इसीलिए तो गुस्सा आता है। याद रखिए, गुस्सा एक धुएँ की तरह है, गुस्सा बादल की तरह है, जो थोड़ी देर के लिए आएगा और अगर आपने उस थोड़ी देर को नियंत्रित कर लिया तो अपने आप वो गुस्सा शांत हो जाएगा। आप मन में ठान लीजिए कि हम गुस्सा नहीं करेंगे, और अगर गुस्सा करेंगे तो आज नहीं करेंगे, थोड़ी देर के बाद करेंगे, दो घंटे के बाद करेंगे। अगर ऐसा आप सोच लेते हैं, मन में संकल्प कर लेते हैं, तो आप देखेंगे कि वो जो समय था वो समय निकल जाता है, फिर आपको गुस्सा नहीं आएगा। अब ये समस्या उत्पन्न होती है, जैसा कि मेरा टॉपिक है कि हम अपने क्रोध पर कैसे काबू पाएं, क्रोध को हम कैसे नियंत्रित करें। तो इसका कई तरीके हैं। पहला तरीका मैं आपको बताती हूँ। कब जब कभी आपको क्रोध आए, तेज गुस्सा आए, तो सबसे पहले आप शांत हो जाएं। और मैं उस समय आपको, हालांकि शांति इतनी आसान नहीं होता है, जब कोई आपको गाली गलौज कर रहा होता है, कोई आपको धमकी दे रहा होता है, कोई आपको गुस्सा दिला दे रहा होता है, उस समय बड़ी मुश्किल है अपने आप को शांत करना। फिर भी हम चाहें तो अपने दृढ़ निश्चय से हम अपने गुस्से पर काबू पा सकते हैं। इसके लिए पहले करना क्या है कि हमें गहरी सांस लेनी है, डेप्थ ब्रीदिंग लेनी है। इससे हमारा मानसिक संतुलन बना रहेगा और हम क्रोध पर नियंत्रण पा सकेंगे। दूसरा, अगर आपको कोई मंत्र आता है, जिस भगवान को आप मानते हैं, जिस परमात्मा को आप मानते हैं, अगर उसका मंत्र आपको आता है तो आप उस मंत्र की मन ही मन जाप करें। जैसे ओम नमः शिवाय या गायत्री मंत्र, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अगर इतना बड़ा मंत्र आप नहीं कर सकते उस टाइम, तो आप ओम नमः शिवाय, और अगर उतना बड़ा भी नहीं कर सकते तो राम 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 आप करके देखिए एक सौ बार तक, सौ तक गिनती आप गिनिए, आप देखिएगा कि वह राम आपको आराम दिला देगा, गुस्सा आपका शांत हो जाएगा। और क्रोध जब आपका शांत हो जाएगा तो जिस व्यक्ति ने आपके ऊपर क्रोध किया है वह विश्वास मानिए आपके पास आएगा, आपसे क्षमा मांगेगा और अपने जो उसके द्वारा कहे गए जो भले बुरे शब्द हैं उसके लिए खुद वो अपने आप को ग्लानि महसूस करेगा। लेकिन करना पड़ेगा ये कि जिस समय किसी एक व्यक्ति को गुस्सा आता है उस समय आप गुस्सा मत दिखाइए, प्रदर्शित मत करिए। अगर आप भी गुस्सा करेंगे तो गुस्सा बढ़ता ही चला जाएगा और हो सकता है वह गुस्सा हिंसा के रूप में परिवर्तित हो जाए, मारपीट के रूप में परिवर्तित हो जाए और उसका दुष्परिणाम हो सकता है। तो हमें क्या करना है, अगर कोई व्यक्ति आपको क्रोध दिलवाता है तो आप, क्रोध क्या है, एक निगेटिव इमोशंस है, मानिए एक निगेटिव इमोशंस है, और क्रोध क्या है, दूसरी चीज एनर्जी है। उस एनर्जी को स्टोर करिए आप। अगर कोई व्यक्ति कहता है तुम पास नहीं हो सकते, तुम अच्छी नौकरी नहीं प्राप्त कर सकते, तुम इतनी ताकत नहीं है, इस तरह के अगर आपको गुस्सा दिलाता है तो आप उसको अपने भीतर रखिए और उस एनर्जी को आप चैनलाइज करिए, उसके साथ बहस करके नहीं बल्कि उसे करके दिखाइए कि हम कर सकते हैं। और ऐसे कई कई उदाहरण हैं जहां किसी को अगर मिला है तो उसने अपने उस गुस्से को उस व्यक्ति के साथ प्रदर्शित नहीं करके काम करके दिखाया है। सबसे बढ़िया उदाहरण आप देखिए तुलसीदास जी को। तुलसीदास जी की पत्नी रत्नावली ने तुलसीदास को एक व्यंग्य बाण कहा था कि अरे हे नाथ, आप मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो, मेरे पीछे क्यों लगे हुए हो? अगर इतना में आप राम के पीछे लगते तो आपका कल्याण हो गया होता। और ये बात तुलसीदास को चुभ गई। तुलसीदास जी ने अपनी पत्नी रत्नावली से कोई झगड़ा नहीं किया, बल्कि उन्होंने उस बात को अपने दिल में धारण किया और उन्होंने अपनी उस ऊर्जा को चैनलाइज किया और रामचरितमानस की उन्होंने रचना कर डाली। कितनी उन्होंने ऐसी रचनाएं करी जिसे आज हम सब जानते हैं। तो जब कभी भी आपको क्रोध आता है तो उस क्रोध को आप चैनलाइज करने की कोशिश करें, सही दिशा में उसको ले जाने का प्रयास करें, तो आप ये देखिएगा वह गुस्सा भी आपके लिए वरदान साबित होगा। कई माता-पिता जानबूझकर अपने बच्चों को ये कहते हैं तुम नहीं कर सकते हो, तुम्हारी इतनी क्षमता नहीं है कि तुम मेडिकल कर लोगे, तुम इंजीनियर बन जाओगे, तुम डॉक्टर बन जाओगे। इसके पीछे उनकी मंशा ये नहीं होती है कि हमारा बच्चा नहीं करे, इसके पीछे उनकी मंशा होती है कि मैं इस तरह की बात बोलूं जो हमारे बालक के दिल में चुभ जाए और मेरा बालक उस बात को करके दिखाए। उनके पीछे माता-पिता की मंशा कतई नकारात्मक नहीं होती है। हो सकता है माता-पिता के अलावा अगर आपके पड़ोसी हैं, आपके कोई ऐसे फ्रेंड्स हैं जो आपको कम करके आंकते हैं, कमतर करके आंकते हैं, उस स्थिति में आपको व्यंग्य कर सकते हैं, तब आप उनके साथ में गुस्सा मत प्रदर्शित करिए। अगर आप उनके साथ गुस्सा करेंगे, वो भी आपके साथ लड़ेंगे, आप भी उनके साथ लड़ोगे, आपका समय जाया होगा, आपकी शक्ति बर्बाद होगी, समय और शक्ति दोनों बर्बाद होगी। तो आप क्यों नहीं उस समय को बचाएं, उस ऊर्जा को बचाएं और सही दिशा में चैनलाइज करें। आप विश्वास करेंगे, अगर आप इस तरह से आप करेंगे कि जब कभी भी आपको गुस्सा आए, आप परमात्मा का नाम जपें, राम राम का नाम जपें, देखिएगा आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। ठंडा पानी पीजिए, गुस्सा आए तो ठंडा पानी एक गिलास पी लीजिए, आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। आप ही देखिएगा, गहरी सांस लीजिए, आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। ओम का उच्चारण करिए मन ही मन, गुस्सा आपका शांत हो जाएगा। आप पलट के जवाब अगले व्यक्ति को मत दीजिए, आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। और आप उस एनर्जी को पॉजिटिव दिशा में चैनलाइज करिए, आप देखिएगा आप बहुत अच्छे इंसान बन के बन करके आप दिखाएंगे लोगों को। जो व्यक्ति आपको क्रोध में भला बुरा कहा है, वही व्यक्ति आपको आदर और सम्मान की दृष्टि से देखेगा। बशर्ते करना आपको इतना है, आपको अपने गुस्सों को, गुस्से को काबू करना है और क्रोध से जो ऊर्जा में आपको मिल रही है उस ऊर्जा को जमा करके, संग्रहित करके सही दिशा में चैनलाइज करना है। अगर आप इतना कर पाते हैं तो आपने गुस्सा पर काबू पा लिया है। धन्यवाद, नमस्कार। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.